शहर के वोक्हार्ट हॉस्पिटल में हाल ही में आयसेनमेन्गर सिंड्रोम के रोगी पर सर्जरी की गई है। मध्य भारत में पहली बार बैलून ट्राइकस्पिड वॉल्वोलोप्लास्टी की गई है। अब तक इस तरह का यह पहला मामला सामने आया। यह बलून ट्राइकस्पिड वाल्वुलोप्लास्टी प्रक्रिया अस्पताल के आपातकालीन विभाग में पहुँची बावन वर्षीय महिला पर की गई। ऐसी जानकारी वोक्हार्ट हॉस्पिटल के डॉक्टर नितिन तिवारी द्वारा दी गई है।
आपको एक रेयर केस के बारे में बताना चाहूँगा, जो बावन साल की एक लेडी हमारे पास आई थी, जिसे आयसेनमेन्गर सिंड्रोम और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस यानी एक वॉल चोकअप था राइट साइड का, और आयसेनमेन्गर सिंड्रोम यानी ऑक्सीजन की जो कमी होती है, लंग्स ख़राब हो जाते हैं बिकॉज बचपन से एक छेद रहता है, तो लंग का प्रेशर बढ़ जाता है, फेफड़ों का प्रेशर बढ़ के ब्लड की मिक्सिंग होती है, राइट से लेफ्ट जाता है ब्लड, जिससे ऑक्सीजन की मात्रा सैचुरेशन कम होता है। तो ऐसे पेशेंट्स में जनरली ऑपरेशन नहीं कर पाते हैं, बचपन में छेद वगैरह रहता जिसको डायग्नोज नहीं किया गया, जिस कारण से धीरे धीरे खून एक्स्ट्रा जाके फेफड़े ख़राब हो जाते हैं। तो ऐसे पेशेंट में ये बहुत कॉमन नहीं होता है ऐसे पेशेंट्स, एंड उसमें जो वॉल भी चोकिंग था साथ में, तो उसके कारण से पेशेंट को सांस फूलना, पेट में सूजन, पैर में सूजन, इस तरह के प्रॉब्लम हो रहे थे। तो हमने आयसेनमेन्गर सिंड्रोम का तो खैर कोई इलाज नहीं, दवाइयाँ ही हैं जनरली, बट जो वॉल चोकिंग था उसके लिए बलून ट्राइकस्पिड वॉल्वोप्लास्टी करके हमने एक बलून से उसको वॉल को खोल दिया ताकि पेशेंट की लाइफ बढ़ सके और उन्हें उनके सिम्टम्स जो थे, पैर में सूजन, पेट में सूजन और सांस फूलना, वो काफ़ी हद तक कम हो गया। उन्हें तीन दिन रख के फिर हमने डिस्चार्ज किया। पेशेंट अच्छी है और थोड़ा इमोशनली भी अफेक्टेड थी क्योंकि वो विधवा है और उनका ऐसे में बच्चा भी नहीं हो सकता। आयसेनमेन्गर सिंड्रोम में प्रेगनेंसी वगैरह भी अलाउड नहीं, क्योंकि बच्चा टॉलरेट नहीं होता। तो उन्होंने एक बच्ची अडॉप्ट की हुई थी, तो उनकी लाइफ बहुत कीमती है और उसे बचाना बहुत ज़रूरी था।